संजीवनी हस्पताल, बाल एवं शिशु रोग, जनरल सर्जरी, प्लास्टिक सर्जरी, नियूरो सर्जरी, नेत्र रोग, फीजियो थेरपी, त्री एवं प्रस्तूती रोग, विद्य एवं शुगर रोग, हड़ी एवं जोर रोग, कार्डियो लोजी, दंत रोग, एमर्जे से चिकित्सिक सुविधाओं में एक भरोसे मन नाम है ICU, NICU, Catholic Lab, Care Transplant, Private Camera, Urology, City Scan, Laparoscopy, Accident, Trauma, Heart Attack, चले का इलाज Dialysis की सुविधाओं उपलब्द हैं सभी मरीजों को खानप फ्री दिया जाता है आयूशमान भारत, हर्याना सरकार और Retired 4G भायों के इलाज, इंशॉरेंस और TPA पैनल पर सभी सुविधाओं उपलब्द पुच्टच मोबाइल नमबर 70275-66691 सबको नमस्कार जैसा हम देख रहे हैं देश भर में करोना का बहुत जबरदस्त कहर चाया हुआ है और इस करोना काल में जो सबको लग रहा है कि समाधान इसका एक ही है वो है वैक्सिन दिल्ली सरकार ने निर्ने लिया है कि 18 साल से उपर की उम्र के लोगों को फ्री वैक्सिन दी जाएगी हम कोशिश करेंगे कि इसको जल्द से जल्द और बड़े स्तर के उपर कैसे लोगों को वैक्सिन किया जाए इसका पूरा प्लैन तैयार किया जा रहा है आज सुबह हम लोगों ने दिल्ली में एक करोड चौटिस लाख वैक्सिन खरीदने की मनजूरी दीए हम कोशिश करेंगे कि ये जल्द से जल्द वैक्सिन खरीदी जाए और लोगों को लगाई जाए इस महामारी में वैक्सिन एक समधान निकल के आ रहा है वैक्सिन जिन लोगों को लगी है उनका एक तरफ करोना नहीं होता या जिनको होता है उन लोगों को माइल्ड होता है उन में से अधिकतर लोगों को अस्पताल की ज़रूरत नहीं होती और अगर अस्पताल की ज़रूरत पड़े भी तो उनकी बिमारी सीरियस नहीं होती ऐसा देखने में आया है तो करोना एक कुछ महीने पहले तक करोना का इतनी ही जबरदस्त कहर था जैसे भारत के अंदर है और वहां उन्होंने वैक्सिन बहुत बड़े स्थर के उपर अपने लोगों को लगाई तो करोना के अंदर उस लहर के कम होने का खतम होने का एक बहुत बड़ा कारण एक्सपर्ट से वैक्सिन को मानते हैं कि जैसे इंटेंसिटी को साथ एग्रसिवनेस के साथ करोना लगाई गई इंग्लेंड में उसका करोना की लहर को खतम करने में बड़ा योगदान रहा वैक्सिन के एक निर्माता ने कहा है कि वो राज्य सरकारों को 400 रुपए में देंगे दूसरे निर्माता ने कहा है कि वो राज्य सरकारों को 600 रुपए में देंगे और केंद्र सरकार को दोनों 1.500-1.500 रुपए में देंगे मेरी उमीद है कि इसको एक ही प्राइस होना चाहिए अलग अलग प्राइस नहीं होने चाहिए उन में से एक निर्माता का मैं इंट्रिव्यू देख रहा था जो कह रहा था कि डेड़ सो रुपए में जब वो केंद्र सरकार को दे रहे हैं तो उसमें भी उनको फाइदा हो रह यह समय ऐसा है जो profit कमाने का समय नहीं है देश भर के अंदर कंद्र सरकार ने कई दवाइयों की prices के उपर cap लगाए अलग अलग रज्य सरकारोंने ऊस्पिटल्स के prices के उपर cap लगाए कि अस्पताल जुहां इससे ज़्यादा नहीं ले सकते दाम इस चीज़ के इतने लेंग ऐसे समय में जब सारा देश मिलके करोना की लड़ाई लड़ रहा है मैं समझता हूँ एक तरफ मैं वैक्सिन मैनिफेक्चरर से अपील करता हूँ कि एक तरफ वो खुद भी इस प्राइस को खुद बखुद डेड़ सो रुपए पे ले आएंगे पूरी जिंदगी पड़ी है प्राफिट कमाने के लिए ये टाइम करोना जब महामारी इतने बड़े स्थर पे फैली हुई है लोगों से ये प्राफिट कमाने का टाइम नहीं है मैं किंदर सरकार से भी अपील करता हूँ कि अगर ज़रूरत पड़े तो इसकी कैपिंग की जाए और इस प्राइस को कम किया जाए एक बात की 18 साल से उपर की उम्र पे अभी लगाया जा रहा है लेकिन इस महामारी के दौरान हमने देखा कि हमारे 18 साल से कम उम्र के जवान और बच्चे भी इसमें बहुत ज़्यादा संक्रमित हो रहे है उनमें से कुछ लोगों की मौत भी हुई है तो उनके लिए भी अब हम सोचने का टाइम आ गया है अगर यही वैक्सिन उनको भी लगाई जा सकती है उनके लिए भी सेफ और एफेक्टिव है तो यही वैक्सिन लगाई जाए और अगर यह वैक्सिन उनको नहीं लगाई जा सकती दूसरी वैक्सिन की ज़रूर है तो मैं उमीद करता हूँ कि जल्द दूसरी vaccines भी इजाद होंगी जो बच्चों को भी लगाई जा सके हैं उनको भी safe हो और effective हो दिल्ली में oxygen beds बढ़ाने का इस टाइम बहुत बड़े स्थर पे हम लोग काम कर रहे हैं अभी अभी मैं राधा स्वामी सत्संग ब्यास के वहाँ पे जो एक center बनाया गया है उसका मुआइना करके आ रहा हूँ आज सुबह सुबह दस बजे वो मरीजों के लिए खोल दिया गया है लगबग 500 beds शुरू किये जा रहे हैं आज 1500 beds हैं अगले एक दो दिन में 500 beds हो जाएंगे उसके दो चार दिन के अंदर इसको 2000 beds तक और फिर 5000 beds तक लिए जाए जाएगा इसके साथ साथ वहीं पे 200 beds का ICU भी तयार कर रहे है राधा स्वामी सक्संग में और तो मैं उमीद करता हूँ किसे जनता को काफी फाइदा होगा नमस्कार